जोतिश के मुताबिक इस बार 21 साल के बाद आज से सन्योग बन रहे हैं जिसकी वज़ा से महा लक्ष्मी की किरपा इन राश्यों पर होने वाली है जिससे कि इनको माला माल होने से अब कोई नहीं रोक सकता है जिन राशियों पर मा के किर्पा होने वाली है उनके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं आपको बता दे कि इन राशी वालों की किस्मत खुलने वाली है जिससे कि इनको कई बड़े लाब मिलेंगे अपने कारियों के द्वारा समाज में नई किर्तिमान को भी अस्थापित करेंगे ब्यापारियों को लाब मिलेगा और नौकरी पेशा वाले लोगों को धनलाब के योग बन रहे हैं कारी छेतर में या फिर बेवशाय के छेतर में अधिक धनलाब की प्राप्ती हो सकती है स्वास्त आपका अच्छा रहने वाला है जीवन साती के साथ आपके रिष्टे भी बहुत अच्छे हो जाएंगे कोट कचहरी के मामलों में फैसला आपके ही पक्ष में आ सकता है आप अराम भरी जिन्दगी को बैतीत कर सकते हैं किस्मत का भरपूर साथ मिलेगा नौकरी पेशा से लेकर ब्यापारियों दोनों को धनलाब के योग बंदहें हैं जिसका आपको लंबे समय तक फायदा भी मिलेगा धनलाब के भी योग होने से ब्यापारियों को ब्यापार में भारी लाब मिलेगा आपके भाग्य के दरवाजे खुल जाएंगे कोई खुश खबरी भी मिल सकती है इस राशी वालों को सबसे बड़ा धनलाब हो सकता है आपका शुब समय शुरू ही होने वाला है हर कोई आपकी राय लेना चाहेगा और अपना सव भाग्य समझेंगी माता लक्षमी खुद दोनों हाथों से आप पर किर्पा को बरसाएंगी समाज में आपका मान समान बढ़ेगा और आज से मा लक्षमी जीन राश्यों का सोया हुआ भाग्य जगाने वाली है वो राश्या कोई और नहीं बलकि मेश, तुला, ब्रिश्चक, कर्क, मकर और मीन राशी है नेक्ट्ट नाइन स्पिर्चुल से बिनितराय की रिपोर्ट